सबसे पहले अगर आप हनुमान जी को मानते हैं तो वीडियो को लाइक करें और नीचे तुरंत कॉमेंट करके लिखें जै हनुमान उसके बाद ही वीडियो देखना शुरू करना कुछ दिन पहले हमने हनुमान जी के बादे में एक वीडियो अपलोड किया था जिसे आपने बहुत प्यार दिया इसलिए हम आपके लिए इसका दूसरा वीडियो भी लेकर आए हैं आप इसे अंत तक जरूर देखेगा वालमिकी रामायन में राम के बाद अगर किसी का नाम स्मरण किया जाता है तो वो है हनुमान का रामायन में हनुमान जी का वानर के रूप में वर्णन किया गया है साधारन रूप से हम वानर शब्द का मतलब बंदर ही समझते हैं लिगन ऐसा नहीं है दरसल वानर एक संस्क्रिट शब्द है और ये एक ऐसी प्रजाती को कहा जाता है जो वन में रहते हैं और ऐसे वानर उस समय दक्षन भारत, मयानमार, मलीशिया और इंडोनीशिया में रहते थे वानर और बंदर में फर्क होता है बंदर को संस्कृत में मार्कती, कपी, मार्कट और बनकापी भी कहते हैं उस समय हुमोसेपियन यानि हम अकेले ही बुद्धिमान जीव नहीं थे कोछ ऐसी भी प्रजातिया मौजुन थी जो हमारी तरह ही बुद्धिमान थी वनर दिखने में बंदर जैसे थे पर मानों जैसे ही समस्दार और मानों से भी अधिक बलशाली थे वे बोल भी सकते थे और मानों के तरह एक साथ भी रहते थे रामायन में वानरों का जिस तरह से वर्णन किया गया है वो मानव के वर्णन से बहुत मेल खाता है खोज करताओं को मिले अवशीशों के आधार के अनुसार वानर योरोप, अफ्रीका और पस्चिमेशिया में निवास करते थे रामायन के अनुसार वानर पूरी धर्टी पर पाए जाते थे लेकिन उनकी सबसे ज्यादा संख्या किशकिंदा में थी जब राम लंका की तरफ रावन से लड़ने निकले तब वानरों के राजा सुगरीव ने सारे वानरों को एक जुट किया था किशकिंदा में वर्णन किये गए वानर सामराज्य के बारे में अगर आप पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि वे गुफाओं में रहते थे और खोज करताओं ने पाया कि वे गुफाओं में ही रहते हैं अगर हम रामायन को देखें तो रामायन में भी वानरों और मनुष्य के विवा होने का उलेख मिलता है सुगरीव और बाली को अगर आज हम देखें तो उनकी पूँच दिखाई गई है लेकिन उनके पत्नियों की कोई पूँच नहीं है और ना ही उन्हें बंद्रियों के तरह दिखाया गया इससे इसाबित होता है कि सुगरीव और बाली बंदर नहीं थे वो वानर थे रामायन में वानरों को कभी भी बंदरों के रूप में प्रस्तुत नहीं किया गया रामायन में हनुमान जी के बारे में कहा गया कि वे रिगवेद, यजुरवेद और सामवेद के बिद्वान थे और संस्क्रित और व्याकरन भी अच्छी तरह से जानते थे अगर हनुमान जी की इतनी योग्यता थी तो वे बंदर गैसे हुए रामायन में ऐसे कई सारी सबूत हैं जिससे सावित होता है कि वानरों की जाती मनिश्य के तरह विक्सित और खुशियार पर जाती थी जिससे हम अज्यानता के कारण बंदर समझ बैठे आज का विध्यान रामायन और महाभारत को कालपनिक मानता है क्योंकि रामायन और महाभारत में ऐसे योद्धाओं का ऐसे जीरों का वर्णन है जो आज के इंसान से कहीं ज्यादा ताकतवर और खुशियार थे लेकिन हमारे विग्यान के त्योरी गनसार इनसान का विकास जिस तरह से हुआ उसके हिसाब से आज का इनसान ही हुश्यार और सरुस्रेश्ट है इसलिए विग्यानिक और कुछ लोग रामायन और महामारत को ख़जम नहीं कर पाते दोस्तों आप हनुमान जी के बारे में क्या सोचते हैं अपने विचार नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताएं यो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और अपने दोस्तों को मेरे वीडियो शेयर जरूर करें और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि ऐसी अनोखी इंफोर्मिशन आपको मिलती रहे सबसे पहले दोस्तों आपका दिन शुब हो बाई